हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका आउनलेंड नोलेज पर दोस्तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे क्रू कॉलर कैसे इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करने के बाद उसे कैसे यूज करेंगे किसी भी नंबर को सर्च करके कैसे पता करें जो वो नंबर कहां का है किसके नाम से है ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग प्ले स्टॉर ओपैन करेंगे प्ले स्टॉर ओपैन करने के बाद यहां पे सर्च करेंगे true color true color पे click करेंगे true color पे click करने के बाद इसमें install है इसलिए इसमें open दिखा रहा है आप install करेंगे तो आपको यहाँ पे install लिखा हुआ मिलेगा तो चलिए open करते हैं इसको open करते हैं open करने के बाद इसमें कुछ language है जो और कुछ है इसमें get start करने के लिए बोल रहा है तो get start पे click करेंगे इसके बाद ये इसमें set default का हा रहा है click करने के लिए इसमें दिया गुया है जो इस app को permission देने के लिए बोला गया है तो set default करेंगे इसके बाद continue option पे click करेंगे continue करने के बाद जो भी number हमारे phone में है वो यहाँ पे दिखेगा या फिर नहीं भी दिखे तो डालने का option आता है वो डालके click करेंगे click करने के बाद इसका term and condition है कुछ इस पे ये agree करने के लिए बोल रहा है तो हम agree and continue पे click करेंगे agree and continue पे click करने के बाद हमारे phone पे एक message आता है OTP फिलाल यहाँ पे नाम टैप करना है जो नाम मैं पहले से install कर रखा हूँ तो इसमें नाम इसका last name और यहाँ पे email id देके इसको continue करना है continue करने के बाद कुछ time लगड़ा है नेट की वज़ा से continue करने के बाद यह हमारे सामने इस तरह से open हो जाएगा हम पहले से open गिये थे इसको इसलिए इसमें OTP नहीं पांगा आपको हो सकता है पहली बार हो OTP भी मांगेगा तो चलिए इसमें हम एक number search करके देखते हैं किसके नाम पे है कहां का है तो यहां पे search number पे click करेंगे यहां पे search number पे click करने के बाद एक नमबर मैंने copy किया है इसको paste करेंगे paste करने के बाद यहां पे यह दिखा रहा है स्वेता HR करके कोई है जिसका यह number है यह देली इंडिया का number है ठीक है तो किसी भी number को हम यहां पे डाल के check कर सकते हैं जो किसका number है और कहां का number है अगर यह हमारे phone में install रहता है तो हमें किसी की number को जरुरत नहीं है save करने का call आएगा तो खुद बखुद वो नाम बता देगा और कहां का number है यह बता देगा इसमें बहुत सारा function दिया हुआ है इसमें नीचे आएंगे setting option पे जाएंगे इसमें देम भी change कर सकते हैं setting है setting में जाके इसमें बहुत सारा option दिया हुआ है इस option को देखके language भी change कर सकते हैं इसका call already भी है इसके बाद इसमें कोई भी call recording करनी होती है तो call recording भी हो जाती है या फिर इससे block करना हो किसी भी number को तो आप block भी कर सकते हैं backup लेना हो backup भी ले सकते हैं इसके बाद ये general setting में भी बहुत सारे setting दिये हुए हैं ये true caller में इसमें दिया हुआ है जो आप message भी लेना चाहते हैं या सिर्फ call ही लेना चाहते हैं तो ये अपने नुसार है on कर सकते हैं ये भी इसके बाद ये बहुत सारा number copy करनी है तो copy भी हो जाएगी message अगर इसमें open करेंगे तो इसको on करेंगे तो message भी चालू हो जाएगा इसमें आना इसमें बहुत सारा function है इसको देखने के बाद अपने अनुसारी से on या off कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम लोग यहीं सीखा true caller कैसे install करते हैं नंबर कैसे search करते हैं कोई भी नंबर को कैसे search करते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए thank you करते हैं तो